बहाराइच रिसी अबलाक शेत्र के परसा खरगोन बदरी पुर्वा गाउं के बहान नाली पर सडक बनने से ग्रामिन हुए आक्रोशे। सीजन आखिर के सानों के खेतों तक कैसे पहुचेगा पानी जब नाली बन रही सडक विकास खंड अधिकारी मामले से हैं बेखबार इस नाली के जरिए कई अकड की फॉस्टों तक पहुचता है पानी अनुजय सवाल कि रिपो सब्सक्राइब नाली में पानी जो सीजता जाता है अगर नाली न रही जाए तो हम लोगों को दाना बिलमा जाएंगे यह सन जो है अगर बंध हो जागे तो हमको लोगों पास बहुत बड़ी दिककत समझे आजा जाए कि मों कर घाएंगे अंको नाली जगे नाली नहीं चेह रोड बगल में थे जो इस पटवा रहे थे इंको नाली चेहिए नहीं जरूट की नहीं जरूटा था ठीक यह यहां चकरोट पड़ा थे पानी नाग रस्ते लए तो आभ ही कहां अभी जब आभाराय से लगाई बें तो पटाई चल ले हैं तो का साहिव लोग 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 नक्षावाज़ा कि लोग लोग पानी कहां से पानी उडाय कि आप के बारे मख्याल किया जा हमें लोग कहने भर एक मौका है कि देख जिया मौक जांच कही लिया जा पार्धान पटावो थे हैं इमिलिया के तो जहाना फेरिक पाने न मिली तो बड़ा दूर है इस पट्ड़ इगा नाली लगवा उने पानी कैसे चाहिए नाली कई वर्सों से ह इसको पटवा रहे हैं परधान नाली पटवा कर चक्रोड बना रही है और बगल में भी डामा रोड भी है इसे नुक्सान है किसानों को इसने वाले कम से कम 401 कर शीचे वाले हैं उनका सीजान है ब्यार बोवाला है नाली पट रही है किसानों को दिक्कत हो रहा है परधान अपने आपको बहुत को समझ रहे हैं कि हम इसको पटवा देंगे ना किसी को बुलाते हैं अपने आप काम कर रहे हैं तो यह थी फिलाल की कुछ खास ख़बरे बाकी की ख़बरों के लिए देखते रहें यू एफ्टी लैप्टी नमश्काल